Welcome to BYJU'S online learning classes. दोस्तों, आज हम लोग daily current affairs में 29 अगस्त 2020 के विभिन्न समाचार पत्रों में से, जो कि आपके SSC exam, Delhi police, Bihar SI, banking and other competitive exam के लिए यह हेल्पफुल साबित होगा, यह लाभदायक सिद्ध होगा। तो दोस्तों, हम लोग एक एक करके आइए टॉपिक डिस्कस करते हैं, जिसमें पहला आप लोग जान ही चुके हैं कि नेशनल और इंटरनेशनल बातें करेंगे, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जगत की बातें करेंगे। तो इसमें पहला टॉपिक है union government notify new rules for administration in the union territory, union territory of Jammu and Kashmir. तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि दो केंद्र शासित प्रदेश और बन गए हैं, यानी जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख क्षेत्र। तो अभी हाल ही में वहां के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हुए हैं। तो according to the transaction of business rule, police, public order, all India services and anti corruption, यह सब पर कहा गया है क्या कि एलजी के कार्यपालिका शक्ति के तहत आएंगे, यानी कौन, लेफ्टिनेंट गवर्नर के अंतर्गत आएंगे, यानी they will execute function of the lieutenant governor. और लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा है। जैसा कि आप लोग अक्सर देखते होंगे, दिल्ली है, पुदुचेरी है, ये ऐसे यूनियन टेरिटरी स्टेट हैं जिसमें एलजी और वहां की विधानसभा में आए दिन नूरा कुश्ती चलती रहती है। तो इसी को देखते हुए जम्मू कश्मीर में उपराज्यपाल, सीएम एवं मंत्रियों के अधिकार तय किए गए हैं, क्योंकि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में नई सरकार के गठन के बाद भी कानून व्यवस्था, पुलिस, केंद्रीय सेवाओं के अधिकारी जैसा कि मैंने आपको बताया, और भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो, यह सब किसके अंतर्गत आएंगे? एलजी के अंतर्गत आएंगे, यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर के अधीन ही रहेगा। गृह मंत्रालय ने जम्मू कश्मीर के प्रशासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए उपराज्यपाल और राज्य सरकार के बीच कामकाज और अधिकारों के बंटवारों से संबंधित नियमों का अधिसूचना जारी किया है। तो दोस्तों, इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण है, यानी प्रशासनिक व्यवस्था, वित्त, कृषि व शिक्षा समेत उनतालीस विभागों का, यानी 39 डिपार्टमेंट में विभाजित किया गया है। और उपराज्यपाल राज्य सरकार के बीच, यानी if any case LG and government, यानी राज्य सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट के बीच कोई डिस्प्यूट होता है तो अंतिम निर्णय किसका माना जाएगा? याद रखिएगा, प्रेसिडेंट का। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो यह इसमें ध्यान रखेंगे। और यहां पर और भी फैक्ट्स हमने दिए हैं, इसको देखिएगा। The council of minister will decide service matter of non all India services officers, proposal to impose new tax, land revenue, sale grant, lease of government property, यह सब मंत्रिपरिषद मतलब गैर अखिल भारतीय सेवाओं के अधिकारियों के सेवा मामलों, नए कर लगाने का प्रस्ताव, भूमि राजस्व, बिक्री अनुदान, पुनर्गठन विभागों और मसौदा कानून का फैसला कौन लेगी? मंत्रिपरिषद लेगी। समझ में आई? तो दोनों को अलग-अलग कर दिया गया है। केंद्र शासित प्रदेश में कुल 39 डिपार्टमेंट होंगे। This union territory state है 39 डिपार्टमेंट, ध्यान रखेंगे दोस्तों। यहां पर एक पॉइंट और भी दिया गया है कि अंतिम जो निर्णय, और एक पॉइंट यहां पर देखना है, एलजी और एक मंत्री के बीच मतभेद के मामले में जब एक महीने के बाद भी कोई समझौता नहीं हुआ तो उपराज्यपाल के निर्णय को परिषद द्वारा स्वीकार किया जाएगा। यानी in case of difference of opinion between the LG and a minister when no agreement reached even after month, यानी एक महीने के अंदर, the decision of the lieutenant governor shall be deemed to have been accepted by the council of minister. यानी मंत्रिपरिषद को इसे स्वीकार करना होगा। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं यह मैप नया मानचित्र है, इन्हें देखेंगे, यह लद्दाख क्षेत्र है, यह जम्मू कश्मीर है। तो यहां पर विधानसभा का गठन होगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा है। कैपिटल इसकी क्या है? जम्मू और श्रीनगर दोनों है। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है, one of the most important topic, अक्सर ये चर्चा में रहता है, African swine fever epicentre in Meghalaya. तो दोस्तों मेघालय कहाँ है? तो मेघालय हम लोग देखते हैं, ये हमारा अगर देखा जाए ये, ये यहाँ पर ऐसे कैसे नहीं है, तो ये गारो, खासी और जयंतिया, तो मेघालय, तो मेघालय इसका मेन एपिसेंटर है। तो मेघालय सरकार ने 5 जिलों के 19 गांवों को अफ्रीकन स्वाइन फीवर का केंद्र घोषित किया है। यानी the Meghalaya government has declare 19 village across 5 district as epicentre of African swine fever. तो पशु अधिनियम 2009, ये पॉइंट भी याद रखिएगा। Epicentre were marked under the prevention and control of infectious and contagious disease in animal act 2009। यानी इसका जो एपिसेंटर पर जो काम किया जा रहा है, जो परिकेंद्र को चिन्हित किया जा रहा है, वह किस एक्ट के तहत? पशु अधिनियम 2019। तो 5 जो प्रभावित जिले हैं, पश्चिमी जयंतिया हिल, अब देखिए देखो दोस्तों, जयंतिया नाम की वहां जनजातियां भी पाई जाती हैं और जयंतिया की पहाड़ी भी हैं। गारो, खासी, ये देख रहे हैं ना, पूर्वी खासी हिल्स, पश्चिमी खासी हिल्स, गारो, खासी और जयंतिया। तो यही खासी में ही विश्व की सबसे अधिक वर्षा इस तरह की पहाड़ियां हैं कीपाकार, याद रखिएगा। यह गारो है और यह खासी हिल है और जयंतिया हिल। तो इन सब में यहाँ पर यह बीमारी देखने को मिल रही है। और दोस्तों यहीं पर देखिए ना, कीपाकार होने की वजह से यहीं पर विश्व की सबसे अधिक वर्षा मौसिन राम में होती है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो यह इसका कारण क्या है कि इसकी पहाड़ी का कीपाकार होना तथा इसके मुख का बंगाल की खाड़ी की ओर खुला होना। तो बंगाल की खाड़ी से जो आने वाली हवाएं हैं यह सीधा प्रवेश करती हैं और यह क्या होती हैं, यह हवाएं आर्द्रता से लदी होती हैं, ह्यूमिडिटी से, और यहाँ आकर के इन पहाड़ियों के बीच टकराकर वो वर्षा कराती हैं। तो याद रहेगा दोस्तों।
अब हम बात करते हैं इसके बारे में, यानी अबाउट अफ्रीकन स्वाइन फीवर। तो दोस्तों it is a viral disease, विषाणु जनित रोग है। It is contagious haemorrhagic viral disease affecting domestic and wild pig, यानी जंगली जंतुओं को प्रभावित करता है दोस्तों। यह एक संक्रामक रक्तस्रावी विषाणु जनित बीमारी है। It is not a threat to human being since it only spread from animal to other animal, यानी यह जानवरों से दूसरे जानवरों में ही ट्रांसफर होगा दोस्तों। सबसे महत्वपूर्ण इसकी विशेषता यह है। और यह 1921, देखिए 20 का दशक दिया है तो 1921 कह सकते हैं, यानी दस अफ्रीका महाद्वीप में, वो भी कहां पाया गया? केन्या में पाया गया। और केन्या अफ्रीका महाद्वीप का कंट्री है जिसकी राजधानी क्या है? नैरोबी है। और यहां पर जनजातियां कौन सी पाई जाती हैं? मसाई जनजाति, याद रखिएगा, one of the most famous tribe found in Kenya, Kenya country, that is Maasai. उनके जो छोटे-छोटे मकान बनाए जाते हैं उनको क्राल कहते हैं दोस्तों, याद रखना। मसाई लोग जो मकान बनाते हैं उनके घरों का जो गेट होता है बहुत छोटा होता है, तो बहुत छोटा, वो ऐसे मतलब यहाँ पर ऐसे घिसल करके अंदर जाते हैं, वो इसलिए कि बाहरी जीव जंतु जानवरों से रक्षा हो सके, तो इसको कहते हैं क्राल। याद रखोगे दोस्तों, अक्सर आप लोगों के एग्जाम में आ जाता है। यहाँ मसाई के बाद किकियू भी है, लियू जनजाति है, इन लोगों में साइलेंट ट्रेड होता है, मौन व्यापार होता है। दो ऐसे एक बढ़िया चबूतरा बना रहेगा प्लेटफॉर्म, इधर से यह जनजाति आई, इधर से ये, दोनों सामान लेकर के इसी पर रख देते हैं, और दोनों अगर बराबर है तो बराबर बराबर सामान लेके वापस चले जाते हैं। अगर कम है या ज्यादा है तो दोनों आपस ऐसे खड़े रहेंगे और बोलेंगे नहीं, फिर सामान और रखेंगे, फिर रखेंगे, लेकिन अंत तक लोग अगर वो खड़े रह गए तो युद्ध जैसी स्थिति और दोनों में मारकाट शुरू हो जाती है। तो यह भी ध्यान रखिएगा। तो यह केन्या में पाया गया था 1921 में, यह 20 का दशक भी कह सकते हैं। और दोस्तों अभी तक इसका कोई वैक्सीन नहीं है, इसका इलाज है कि पशुओं की हत्या कर दी जाए। तो यहां पर ये देख सकते हैं, इस फिगर से भी आप आसानी से समझ सकते हैं। आपकी परीक्षा जैसे सीधे पूछ लेगा यह कैसी बीमारी है, कवक जनित है, फंगल जनित है, या प्रोटोजोअन डिजीज है, या वायरल डिजीज है, इस तरह से प्रश्न आ जाएगा। अगला है Kerala to set up India's first international women's trade centre. Kerala में भारत का पहला अंतरराष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र की स्थापना की जा रही है। संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो 2030 तक के लिए किया गया है, तो इसके साथ अंगमाली में काम करेगा। यानी Kerala will set up India's first international women's trade centre in consonance with the United Nations Sustainable Development Goals at Angamaly. ये स्थान का भी नाम याद रखिएगा। Move to accelerate women entrepreneurship and secure gender parity. दोस्तों यह सेंटर बनाने के पीछे महत्वपूर्ण कारण क्या है कि महिला उद्यमिता में तेजी लाया जाए, यानी वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप और लिंग समानता को, यानी जेंडर पैरिटी को और मतलब ठीक किया जाए, जो अभी इतनी ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन है उसको खत्म किया जाए।
और आप देख सकते हैं दोस्तों कि सबसे अधिक सेक्स रेशियो वाला राज्य कौन है? अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस, 2011 की जनगणना के आधार पर भारत में सबसे अधिक लिंगानुपात वाला राज्य केरल ही है। आपको पता होगा एक हजार चौरासी अपान थाउजेंड, यानी एक हजार पुरुषों पर यहां पर एक हजार चौरासी महिलाएं हैं, 1084 फीमेल, कितने? 1000 मेल पर। ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो WTC will enable women entrepreneur to come forward and participate in international trade, यानी अंतरराष्ट्रीय व्यापार, enjoy greater economic benefit and enhance their competitiveness to tap market opportunity. यानी केंद्र महिलाओं उद्यमियों को आगे आने और अंतरराष्ट्रीय व्यापार में भाग लेने, अधिक आर्थिक लाभ का आनंद लेने और बाजार के अवसरों का यूज करने या दोहन करने के लिए उनकी प्रतिस्पर्धात्मकता को बढ़ाने में यह सक्षम करेगा। और यह भी पॉइंट देख लीजिएगा, महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो सीधे आपसे पूछ लेगा कि अभी ये सेंटर कहां स्थापित किया गया, किस राज्य में। और दोस्तों केरला के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन हैं, केरला के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान काफी चर्चा में रहते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इसमें कितने हैं? सत्रह को, सत्रह पॉइंट पर बात की जाती है। और कब इसका लक्ष्य है? 2030 था। अब बढ़ते हैं हम लोग next topic, with new IT cell Delhi police to get a social media makeover. और अन्य एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है, यानी Delhi police is set to create IT cell, information technology cell, contractual employees, mostly young graduate with a background in IT and experience in handling social media. यानी आईटी से संबंधित लोगों को, युवाओं को रखेगा। यानी दिल्ली पुलिस एक आईटी सेल बनाने के लिए तैयार है जिसमें ज्यादातर युवक स्नातक यानी ग्रेजुएट, वो भी आईटी में उनको महारत हासिल हो, उनको रखेंगे संविदा पर, यानी संविदा पर उनको रखेंगे जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, जो कि उनका हेल्प कर सके। To keep tab on unlawful content as well as for social media image makeover, यानी गैर कानूनी जो सामग्री पर नजर रखने के साथ साथ सोशल मीडिया में छवि बदलाव के लिए, इसलिए यह स्थापना की जा रही है। और सेल को तीन महीने के लिए पायलट प्रोजेक्ट के रूप में शुरू किया जाएगा, यानी the cell will be started as a pilot project for three month, याद रखेंगे ये पॉइंट। तो इस तरह से दिल्ली में होगा। Social media platform have been used in many riots like north east Delhi riot, आप लोगों ने देखा ही होगा दिल्ली के दंगों में क्या हालत हुई थी, तो इसलिए इसको देखते हुए आईटी सेल बनाने की बात की गई है। दोस्तों दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल है। लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल कौन है? गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी उपराज्यपाल श्री अनिल बैजल है। इन दोनों में आए दिन काफी मतभेद होता रहता है, तो ये ध्यान रखते हैं। और दिल्ली पुलिस कमिश्नर भी याद रखिएगा एस एन श्रीवास्तव। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। Arunachal Pradesh assembly passes resolution to bring state under sixth schedule.
दोस्तों अरुणाचल प्रदेश ने गुरुवार को सर्वसम्मति से पूरे राज्य पूरे राज्य के लिए संविधान की छठी अनुसूची में शामिल करने का प्रस्ताव पारित किया है। दोस्तों तो the resolution also amended article 371 H, याद रखिएगा किस अनुच्छेद में संशोधन किया गया, bringing provision to safeguard tribes of the state. दोस्तों ऐसा आप लोग समझ सकते हैं कि ये देख रहे हैं ना, ये सिक्किम है, ये अरुणाचल, तो ये पूरा अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर D M A M, Dafla, Miri, Abor, Mishmi, Apatani, Minyong, ये विभिन्न प्रकार की जनजातियां पाई जाती हैं। तो अनुच्छेद 371 एच अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल को अरुणाचल प्रदेश राज्य में कानून और व्यवस्था के संबंध में विशेष जिम्मेदारी देता है। और दोस्तों राज्य के जनजातियों की सुरक्षा के लिए प्रावधान लाते हुए अनुच्छेद 371 एच में संशोधन किया गया है, यानी इसे सिक्स शेड्यूल में डालने की बात की गई है। दोस्तों तो यह Arunachal Pradesh government would soon initiate talk to resolve the boundary dispute with neighbouring state of Assam, यानी असम के साथ जो जल्द ही पड़ोसी राज्य असम के साथ सीमा विवाद को हल करने के लिए बातचीत भी शुरू करेगा। तो दोस्तों छठी अनुसूची आदिवासी समुदाय को स्वायत्तता देने के अलावा परिषद को भूमि संरक्षण के लिए कानून बनाने का अधिकार देती है। नागरिकता संशोधन अधिनियम में छठी अनुसूची क्षेत्रों, इनर लाइन परमिट क्षेत्रों को छूट दी गई है। तो दोस्तों याद रखिएगा, हमारे संविधान, जब हमारा संविधान लागू हुआ था तो आठ अनुसूचियां थीं, वर्तमान में कितनी है? बारह अनुसूचियां। पांचवी अनुसूची में क्या है? अनुसूचित जाति और जनजाति के बारे में विशेष उपबंध है। और अनुसूची छह क्या कहती है? असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की जनजातियों के बारे में विशेष उपबंध है, स्पेशल प्रिविलेज, स्पेशल उनको व्यवस्था दी जाती है। और अरुणाचल प्रदेश भी इसके लिए अग्रसर है कि उसे भी छठी अनुसूची में शामिल किया जाए। तो यह चारों राज्य याद रखिएगा कि छठी अनुसूची में। और यह आदिवासियों, यानी आदिवासी मतलब वनवासी, जंगलों में रहती हैं बहुत सारी जनजातियां। भारत में साढ़े पांच सौ से अधिक प्रकार की जनजातियां हैं। दोस्तों भारत में जनजातियों का पिता ठक्कर बप्पा को कहा जाता है। अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस भारत में जनजातियों यानी कितनी परसेंट है? 8.6, यानी टोटल पॉपुलेशन के 8.6% क्या है भारत में जनजातियां पाई जाती हैं। याद रहेगा, यानी 10 करोड़ 42 लाख जनजातियां हैं बीस भारत की कुल जनसंख्या में। और दोस्तों याद रखिएगा, परसेंटेज वाइज सबसे अधिक जनजाति मिजोरम में पाई जाती है। कहां? मिजोरम। और मिजोरम क्या है? सिक्स शेड्यूल में है कि नहीं, ये ध्यान रखिएगा। और दोस्तों जनसंख्या के आधार पर एमपी में सबसे अधिक, यानी पॉपुलेशन वाइज सबसे अधिक ट्राइब्स कहां पाई जाती हैं? मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश में ही भारत की सबसे अधिक आबादी वाली, यानी सबसे ज्यादा जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? गोंड, सबसे बड़ी जनजाति है, वहीं पाई जाती है। और ध्यान रखेंगे, अगर यूनियन टेरिटरी स्टेट की बात की जाए तो लक्षद्वीप में 94.8% वहां ट्राइब्स है, जबकि मिजोरम में 94.4% है। तो ओवरऑल अगर बात की जाए तो लक्षद्वीप हो जाता है। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक है, इंटरनेशनल है, Japan PM quit citing health reason, कि जापान के प्रधानमंत्री शिंजो अबे वह स्वास्थ्य कारणों की वजह से, खराब स्वास्थ्य के कारण इस्तीफे की घोषणा कर दी है। It was the second time Mr. Abe has resigned as Prime Minister because of poor health. He similarly quit in 2007 after 1 year as premier, citing illness. ध्यान रखेंगे, तो इस तरह से उन्होंने छोड़ दी थी। वह दिसंबर 2012 में रेयर, क्या कह सकते हैं, return as prime minister for a rare second term, दूसरे कार्यकाल के लिए वह प्रधानमंत्री 2012 में चुने गए थे। तो recently Mister Abe surpass a record for longest consecutive tenure as premier set by his great uncle Eisaku Sato half a century ago. ठीक है, तो हाल ही में श्री आबे ने अपने महान चाचा आइसाकू सातो द्वारा आधी सदी पहले तय किए गए सबसे लंबे कार्यकाल के लिए एक रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया, यानी सबसे ज्यादा समय तक। और इनको जो बीमारी है वो अल्सरेटिव कोलाइटिस बीमारी से वह जूझ रहे हैं, यह ध्यान रखिएगा दोस्तों। अब हम लोग बात करेंगे समाचार में विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व की। तो इसमें जो ऐसे व्यक्तित्व है मेजर ध्यानचंद्र, यह आज चूंकि 29 अगस्त है, इनका बर्थडे है, आज ही के दिन राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है दोस्तों। तो 29 अगस्त 1905 को इनका जन्म इलाहाबाद में हुआ था, ब्रिटिश अंपायर, उस समय ब्रिटिश सरकार थी। तो 29 अगस्त 1905, जिसे आप प्रयागराज कहते हैं, और 3 दिसंबर 1979, 74 वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हो गई, वह दिल्ली में मृत्यु हुई। इनको हॉकी का जादूगर कहा था, कहा जाता है, विजार्ड ऑफ हॉकी कहा जाता है। और यह 3 बार स्वर्ण पदक हमारी जो टीम जीती थी 1928 में जीती थी, फिर 1932 में जीती थी और 1936, ये तीनों में स्वर्ण पदक भारतीय हॉकी टीम ने लिया था, जिसमें यह व्यक्ति थे। ये ध्यान रखिएगा, 1000 से अधिक इन्होंने गोल किया है। 1956 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। अब इन्हें भारत रत्न, जब से सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न दिया गया है उसके बाद से एक बहस छिड़ गई है कि मेजर ध्यानचंद को भी क्यों ना दिया जाए, और एकदम एलिजिबल पर्सन है, डिजर्व करते हैं। यह हॉकी के महान खिलाड़ी थे, उनको क्रिकेट का ब्रेडमैन से तुलना की जाती थी। और ब्रेडमैन और इनके बर्थडे में भी देखिए 2 दिन का अंतर है। 27 अगस्त को ब्रेडमैन का नाम तो सुना होगा, महान क्रिकेटर था। तो जो ब्रेडमैन 27 अगस्त बर्थडे होता है और 29 अगस्त को मेजर ध्यानचंद, हिटलर मेजर ध्यानचंद से बहुत प्रभावित हुआ करते थे। अगला है बैंकिंग और वित्त समाचार में panel names Khara for SBI top job, यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का इनको चेयरमैन बनाया जाएगा। अब यह दिनेश कुमार खारा को, यानी bank board bureau has recommended Khara's name for the next chairman post of SBI, यानी बैंक बोर्ड ब्यूरो ने SBI के अगले चेयरमैन के लिए सिफारिश की है, सिफारिश की है। अब इसकी नियुक्ति पर अंतिम फैसला किसका होता है? प्रधानमंत्री का, और उसकी अगुवाई वाली कैबिनेट नियुक्ति की समिति करेगी। अगला है, यहां पर देख सकते हैं, इसमें हिंदी में ही दिया था, मुझे अच्छा लगा, हो सकता है आपके एग्जाम में काम आ जाए, चूंकि अक्सर आप लोगों की परीक्षाओं में इस तरह से वन लाइनर आ जाता है। वैश्विक कार उत्पादन यानी कार प्रोडक्शन में नंबर वन पे चीन है। 2019 में विश्व में 6 करोड़ से अधिक कारों का उत्पादन हुआ, यानी 6 करोड़ से अधिक मैन्युफैक्चरिंग हुई है, बनाया गया है, प्रोडक्शन हुआ है किसका? कार का, जिसमें सबसे ज्यादा दो करोड़ तेरह लाख साठ हजार एक सौ तिरानवे कारों का निर्माण कहां हुआ? चीन। तो नंबर एक पे कौन है? चीन है, ध्यान रखेंगे। फिर जापान में देख रहे हैं 83, जर्मनी में 46, भारत में 36, दक्षिण कोरिया में 36। तो यह international organisation of motor vehicle manufacturers है, तो ये फैक्ट है, इसको याद रखिएगा। अगला है, भारत में औसत मासिक वेतन बत्तीस हजार आठ सौ रुपया, वैश्विक सूची में भारत का स्थान है बहत्तरवां, यानी 106 देशों में भारत की जो रैंकिंग है 72 रैंक है। यानी भारत का प्रति व्यक्ति बत्तीस हजार आठ सौ रुपया यानी चार सौ सैंतीस डॉलर के औसत मासिक वेतन के साथ दुनिया भर के 106 देशों में भारत का बहत्तरवां। तो ये फैक्ट है, इसको याद रखोगे। और स्विट्जरलैंड इसमें पहले स्थान पर है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा, चार लाख उनचास हजार रुपया, हम लोग देख रहे हैं बत्तीस हजार आठ सौ। और लग्जमबर्ग, ये भी यूरोपियन कंट्री है, स्विट्जरलैंड की राजधानी क्या है यहीं पर याद रखिएगा, बर्न है। और लग्जमबर्ग की लग्जमबर्ग सिटी है, यहां पर मासिक वेतन। तो दूसरे नंबर पे, पहले नंबर पे स्विट्जरलैंड, दूसरे पर यहां पर आप देख सकते हैं लग्जमबर्ग हो गया, और तीसरे स्थान पर अमेरिका है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, ध्यान रखेंगे। और सूची में यानी सत्ताईस सौ रुपया सबसे कम छत्तीस डॉलर के औसत मासिक वेतन क्यूबा है। और क्यूबा कहाँ है दोस्तों? क्यूबा की राजधानी हवाना है। इसे शुगर बाउल यानी चीनी का कटोरा कहा जाता है दोस्तों। यानी अमेरिका और क्यूबा के बीच में एक चैनल है, एक जल संधि है, उसका नाम है फ्लोरिडा जल संधि, याद रखेंगे। और अमेरिका का सबसे ध्रुव विरोधी है, उसी के पास में ही कैरेबियन सागर में स्थित है। यहाँ के राष्ट्राध्यक्ष हैं राउल कास्त्रो, याद रखेंगे राउल कास्त्रो। इनके भाई थे फिदेल कास्त्रो, सबसे अधिक समय तक शासन, 40 साल से अधिक उन्होंने शासन किया था, और उनके बाद राउल कास्त्रो यहां पर शासन देखते हैं। चीनी का कटोरा कहा जाता है क्यूबा को, तो अमेरिका का यह प्रतिद्वंदी है, ध्यान रखेंगे। और इस सूची में 16 एशियाई देशों में भारत का 10वां स्थान था। अब हम लोग बात करेंगे बुक्स एंड अवार्ड्स में, तो आज सिर्फ अवार्ड की चर्चा की है, इसी में एक बुक्स भी है, उसकी चर्चा हम करेंगे। यानी spy become first women to South Asian to get blue plaque in London. तो नूर इनायत खान 1914 से 1944 तक यह स्पाई कह सकते हैं जासूसी करने वाली भारतीय मूल की पहली महिला नूर इनायत खान को ब्लू पी L A Q U E, blue plaque, यह सम्मान है दोस्तों। तो ब्लू पार्क योजना क्या है? ब्रिटिश हेरिटेज चैरिटी द्वारा यह चलाई जाती है। Under this, those distinguished people are honored who have either lived in particular buildings or worked in London. यानी इसके तहत उन विख्यात लोगों को सम्मानित किया जाता है, कौन सा? ब्लू प्लैक, जो लंदन में या तो किसी खास इमारत में रहे हों और उसमें काम किए हों। तो दोस्तों द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन के लिए जासूसी करने वाली भारतीय मूल की महिला नूर इनायत खान को ब्लू पार्क से सम्मानित किया जा रहा है। याद रखेंगे दोस्तों, नूर इनायत खान के ब्लूम्सबरी स्थित उनके 4 ट्विटन स्ट्रीट स्थित पूर्व आवास को ब्लू प्लाक दिया जाएगा, जहां वह द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जासूसी के तौर पर यानी जासूस रही हैं। मैसूर के शासक टीपू सुल्तान के वंशज हैं ये, टीपू सुल्तान के वंशज और भारतीय सूफी संत हजरत इनायत खान की यह बेटी है। ये फैक्ट है, याद रखिएगा। 1944 में 30 वर्ष की आयु में नाजियों ने उन्हें बंदी बना लिया था और बाद में उनकी हत्या कर दी। यानी he has taken captive by the Nazis in 1944 at the age of 30 and later assassinated. उनकी हत्या कर दी गई षड्यंत्र करके। हिस्टोरियन एंड ऑथर, ये बहुत important, one of the most important, याद रखेंगे, इस, इस फैक्ट को याद रखिएगा। इतिहासकार और spy princess the life of Noor Inayat Khan की पुस्तक की जो लेखिका कौन है? शर्बनी बसु हैं। उन्होंने कहा कि अपने आखिरी मिशन पर जाने से पहले नूर इनायत खान इसी घर में रहती थी, इसलिए यह पुरस्कार इनको दिया गया। भारतीय मूल की हैं, याद हो जाएगा। अब हम लोग खेल समाचारों में व्यक्तित्व हैं दोस्तों। आज ही के दिन राष्ट्रीय खेल दिवस के दिन अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड और साथ साथ राजीव गांधी खेल रत्न। खेल जगत का भारत का सबसे सर्वोच्च सम्मान क्या है? राजीव गांधी खेल रत्न, तो आज ही के दिन दिया जाता है दोस्तों। आज इनको द्रोणाचार्य पुरस्कार मिलता, एक ही दिन पहले इनकी, इनका निधन हो गया दिल का दौरा पड़ने से। तो track and field coach Purushottam Rai passed away due to a heart attack on Friday, यानी एक ही दिन पहले सोचिए। तो only a few days ago he was selected for the Dronacharya award life time category में। तो कुछ दिनों पहले ही उन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार के लिए चुना गया था दोस्तों। तो 1974 में नेताजी इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट से एथलेटिक्स में डिप्लोमा करने के बाद राय ने अपने लंबे और सफल कोचिंग कैरियर की शुरुआत की थी। उन्होंने अश्विनी नचप्पा, मुरली कुट्टन, एम के आशा, ई बी शीला, रोजा कुट्टी और जी जी प्रमिला जैसे अंतर्राष्ट्रीय एथलीटों को प्रशिक्षित किया। तो बहुत ही चर्चित हस्ती हैं, तो ध्यान रखेंगे इनका, पूछ लेगा हाल ही में निधन हो गया एथलेटिक्स, जिन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब हम लोग महत्वपूर्ण दिवस में आते हैं। 17 मई में आज दिया गया है कि विश्व दूरसंचार दिवस क्यों मनाया जाता है, कब से मनाया जा रहा है दोस्तों। 2005 में संयुक्त राष्ट्र महासभा में, कब? 2005 में, इन थाउजेंड, टू थाउजेंड यानी 2005 में, 2005 में यूनाइटेड नेशन, संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन असेंबली में विश्व सूचना दिवस के तौर पर घोषित किया गया था। और पहली बार दोस्तों इसे 1969 में ही मनाया गया था। तो World Telecommunication and Information Society Day यानी कि विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस को मनाने का मुख्य कारण यही है कि हम अब तक के उन परिवर्तनों को भली भांति समझ सकें जो इन क्षेत्रों में हुए हैं और इनसे हमारी जिंदगी कितनी प्रभावित हुई है। यह इक्यावनवां होगा। 17 मई को विश्व दूरसंचार दिवस मनाया जाता है। तो इस बार का जो विश्व दूरसंचार दिवस का थीम है डिजिटल प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करके कोरोना वायरस को हराने का प्रयास और सतत विकास के लिए 2030, 2030 का कम्युनिकेशन एजेंडा है, ये ध्यान रखेंगे। अब आते हैं हम लोग दूसरा 21 मई आतंकवाद विरोधी दिवस, यानी इसको क्या कहेंगे, एंटी टेररिस्ट डे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। आज ही के दिन यानी 21 मई 1991 को भारत के सातवें प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी, यानी इक्यानवे में सातवें प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी की हत्या कर दी गई थी। और वह कौन सा था? आतंकवादी संगठन लिट्टे, लिट्टे एल टी टी ई, ध्यान रखेंगे लिट्टे, जिसे क्या कहेंगे, Liberation Tiger of Tamil Eelam का एक आतंकवादी समूह की सदस्या थी जिसने विस्फोट किया, उसी में उनकी जान गई और उसके साथ साथ 25 लोग मारे गए। तो उन्हीं की याद में यह 21 मई से आतंक, 21 मई को एंटी टेररिज्म डे मनाया जाता है, यानी शांत और मानवता का संदेश फैलाना, आतंकवादी समूहों के बारे में लोगों के बीच जागरूकता बढ़ाना, वे कैसे वे आतंक को मारने की योजना बनाते हैं, इन सब की इसमें डिस्कशन किया जाता है। किसी ने कहा भी है कि terrorist have no religion, the only understand the language of devastation. तो ये ध्यान रखिएगा कि इनका कोई धर्म नहीं होता, हिंसा का कोई धर्म नहीं होता। और अगला जो महत्वपूर्ण है 24 मई राष्ट्रमंडल दिवस। दोस्तों ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। राष्ट्रमंडल दिवस कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है? भारत ही नहीं बल्कि संसार के कई देश राष्ट्रमंडल दिवस मनाते हैं। और कॉमनवेल्थ कंट्री किसे कहते हैं? जहां पर ब्रिटिश कॉलोनी रही है, यानी वर्तमान में राष्ट्रमंडल देशों की संख्या तिरपन है, 53 है। तो इन देशों ने 24 मई को राष्ट्रमंडल दिवस मनाया जाता है। दोस्तों इसके पीछे अगर इतिहास में चलते हैं तो 1901 में विक्टोरिया ने पहली बार अपने जन्मदिन पर इस तरह के संगठन के बारे में सोचा था। फिर इनकी मृत्यु के एक साल बाद एम्पायर डे यानी साम्राज्य दिवस 1902 में शुरू किया गया। फिर बाद में 1958 में हेरोल्ड मैकमिलन ने एम्पायर डे का नाम बदलकर कॉमनवेल्थ डे रख दिया। कब रख दिया? 1958 में। याद हो जाएगा दोस्तों। तो इस तरह से यह मनाया जाता है राष्ट्रमंडल दिवस। जैसे हमारा देश भी जहां जहां ब्रिटिश कॉलोनी रही है तो वो सब मिलकर के राष्ट्रमंडल दिवस मनाते हैं। राष्ट्रमंडल दिवस और इसके कार्यों से दुनिया के लगभग 4 बिलियन लोग जुड़े हुए हैं, ये ध्यान रखिएगा। और इसमें 30 वर्ष की उम्र वाले लोगों की संख्या लगभग 1.4 बिलियन है।
ध्यान रखेंगे दोस्तों, तो यह महत्वपूर्ण है, मनाया जाता है। अगला है महत्वपूर्ण टॉपिक, वह है विश्व तंबाकू निरोधी दिवस। ये भी बहुत की कई बार आप लोगों की परीक्षाओं में आया है, वर्ल्ड एंटी टोबैको डे या वर्ल्ड नो टोबैको डे। तो 31 मई को दुनिया भर में हर साल विश्व तंबाकू निरोधी दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों विश्व स्वास्थ्य संगठन के सदस्य राज्यों ने 1987 में, ध्यान रखिएगा 1987 में पहली बार विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया था। तो ये ध्यान रखेंगे। और दोस्तों तंबाकू के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है। प्रथम स्थान पर कौन है? चीन है। और भारत में सबसे अधिक आंध्र प्रदेश महत्वपूर्ण उत्पादक राज्यों में आता है तंबाकू के। अब बढ़ते हैं अगला दिस डे इन हिस्ट्री। दोस्तों 1612 में सूरत की लड़ाई में अंग्रेजों ने पुर्तगालियों को हरा दिया था। देखिए 1600 में अंग्रेजों का आगमन हुआ। अब अंग्रेज धीरे-धीरे चारों ओर अपनी सत्ता की स्थापना करना प्रारंभ कर दिए थे। पहले पुर्त-, सबसे पहले पुर्तगीज आए थे, अब धीरे-धीरे उनको हटाया जा रहा है। तो सूरत में कहाँ है? गुजरात में, ध्यान रखेंगे। फिर 1833 में British slave abolition act took the form of law, यानी ब्रिटिश दास उन्मूलन अधिनियम ने कानून का रूप लिया। और दोस्तों 1833 का चार्टर एक्ट भी सुना होगा। इसी एक्ट के तहत बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल कहलाया जाने लगा। और पहला गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिक था। इसी वर्ष जो है याद रखिएगा, इसी एक्ट के तहत विधि आयोग लॉ कमीशन की स्थापना भी की गई थी। और क्या हुआ था? ईस्ट इंडिया कंपनी के पूरे व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया था। अब उसका काम क्या कह रह गया? एडमिनिस्ट्रेशन करना रह गया, यानी ट्रेड मोनोपोली को समाप्त कर दिया गया था। कब? 1833 के इंडिया, अ, अ, एक्ट के तहत, 1833 के चार्टर एक्ट के तहत। और दोस्तों 1905 में आज ही के दिन मेजर ध्यानचंद की जन्म हुआ था। ख्याति प्राप्त खिलाड़ी हैं, इनके बारे में बता ही चुका। दोस्तों उन्नीस सौ सत्तावन में कांग्रेस ने नागरिक अधिकार अधिनियम 1957 पारित किया था। दोस्तों 1974 में आज ही के दिन चौधरी चरण सिंह की अध्यक्षता में लोक दल पार्टी की स्थापना हुई थी। दोस्तों ये ऐसे प्रधानमंत्री थे, कभी भी संसद का मुख नहीं देखे थे, किसानों के हितों की बात करते थे, इसीलिए इनकी जो, जो समाधि स्थल है उसका नाम किसान घाट है, याद रखेंगे दोस्तों। अगला है काजी नजरुल इस्लाम, फेमस बंगला पोएट, संगीत सम्राट, म्यूजिशियन एंड फिलोसफर। आज ही के दिन 29 अगस्त को इनकी मृत्यु हुई थी। दोस्तों अगला है पूर्व भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को आज ही के दिन यानी 1998 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था। और एथेंस ओलंपिक्स का समापन भी आज ही के दिन हुआ था, एथेंस ओलंपिक 2004 में। अब हम लोग बात करेंगे, आज हम लोगों ने जो है पारिस्थितिकी तंत्र से प्रश्न को लिया है। ये अक्सर आपकी परीक्षाओं में खूब कंफ्यूजन होता है, बहुत सारे बच्चे कि पारिस्थितिकी तंत्र के पिता कौन है, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द किसने दिया, यह इसमें काफी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा। फादर ऑफ इकोसिस्टम इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी तंत्र के जनक ई पी ओडम थे, ओडम ध्यान रखेंगे हम। रामदेव मिश्रा को भारत में पारिस्थितिकी का जनक कहा जाता है, यानी Ramdev R Mishra is called the father of ecology in India.
जैसे हरित क्रांति का जनक नॉर्मन बोरलाग को कहा जाता है, लेकिन भारत में एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है ना दोस्तों। इसी तरह से इकोलॉजी शब्द किसने दिया था? तो जर्मन वैज्ञानिक अर्नेस्ट हेकेल ने दिया था। और the first to use the term ecosystem. अब देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम एजी टंसले ने 1935 में किया था। अगला है the largest man made ecosystem is the agro ecosystem, यानी मानव निर्मित जो पारिस्थितिकी तंत्र है सबसे बड़ा क्या है? कृषि पारिस्थितिकी तंत्र है, याद रखेंगे दोस्तों। अगला है जैव विविधता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ई ओ विल्सन ने किया था। किसने किया था? E O Wilson. The term biodiversity was first used by E O Wilson. The state of India's north east have been dubbed the gateway to biodiversity. North east को याद रखिए, पूर्वोत्तर के राज्यों को जैव विविधता के द्वार की संज्ञा दी गई है, क्योंकि सबसे ज्यादा जैव विविधता पश्चिमी घाट या पूर्वी यानी उत्तर पूर्व की पहाड़ियों में पाया जाता है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। और भारत में जैव विविधता की सही कार्य योजना के लिए national biodiversity action plan was launched in 2006, the correct action plan of biodiversity in India. दोस्तों shade loving plants are called Heliophorbus, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ऐसे भी पूछ लेता है। जो छाया वाले जो पौधे होते हैं उनको हेलियोफोबस कहा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखना। Nilgiri was the first biosphere of India establish in year 1986। दोस्तों नीलगिरी क्या है? पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन बिंदु है, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु में फैला हुआ है और इसकी सबसे ऊंची चोटी दोदा बेट्टा है। क्या है? दोडा बेट्टा 2637 मीटर है, जो कि second highest peak of South India है, दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। पहली कौन सी है? अनाईमुडी है, वह कितनी ऊंचाई है? 2695 मीटर। अब हम लोग अभ्यास प्रश्न में आइए देखते हैं, केंद्र शासित प्रदेश के नए नियम के आधार पर उपराज्यपाल एवं राज्य सरकार के मध्य विवाद में अंतिम फैसला किसका होगा, यानी अंतिम निर्णय क्या होगा। On the basis of the new rule in union territory whose decision will be final in the dispute between the lieutenant governor and the state government. तो इसमें किसका होगा? प्रेसिडेंट का होगा, ध्यान रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट है अफ्रीकन स्वाइन फीवर किस प्रकार की बीमारी है? जीवाणुजनित, विषाणुजनित या फंगल या प्रोटोजोअन? तो यह होगी वायरल, और ये जानवरों से जानवरों में जाती है, ध्यान रखिए। इसका कोई टीका नहीं है, पशु की हत्या ही इसका इलाज है। अगला है भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय व्यापार महिला केंद्र की स्थापना किस राज्य में हो रही है दोस्तों? केरल में, न्यूज से ही लिया है। अगला है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की जनजातियों के बारे में विशेष उपबंध किस अनुसूची में दिया गया है? अनुसूची 6 में है। देखिए पहली अनुसूची क्या है? भारत राज्यों का संघ होगा। दूसरी अनुसूची, देखिए दूसरी तीसरी याद करने का मैं आसान तरीका बताता हूं। आप फॉर्म भरते हो, चाहे वो बिहार एसआई का हो, चाहे बैंकिंग का हो, चाहे SSC का हो, कोई भी फॉर्म सबसे पहले क्या देखते हो? सैलरी देखते हो ना। तो याद कर लो दूसरी अनुसूची में क्या है?
सैलरी है, उच्च पदाधिकारियों का वेतन है जो कि भारत की संचित निधि यानी कंसोलिडेटेड फंड से दिया जाता है। और जब सैलरी मिल गई तो शपथ ले लीजिए। तो तीसरी अनुसूची में क्या है? टेक ओथ, शपथ लेते हैं जो उच्च संवैधानिक पद वाले लोग हैं, तो वह जैसे मुख्य न्यायाधीश है, राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है, तो इस तरह से ओथ है। किसमें? अनुसूची तीन में। दूसरी अनुसूची मैंने बता दिया क्या है? सैलरी है। पांचवी अनुसूची क्या है? अनुसूचित जातियों जनजातियों के बारे में विशेष उपबंध है। और छठी अनुसूची में क्या है? असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की जनजातियों के बारे में विशेष उपबंध है, याद हो जाएगा। अगला है, हाल ही में स्वास्थ्य कारणों से किस देश के प्रधानमंत्री ने अपने पद से त्याग पत्र, देखिए यहां पर यह प्रश्न, अब त्याग पत्र देने की घोषणा की है, त्याग दिया मैंने कर दिया, तो इससे घबराइएगा नहीं, क्योंकि आने वाले एग्जाम में आपसे यही, चूंकि उस समय तक हट जाएंगे तो यही होगा कि त्याग दिया। तो जापान के कौन है? शिंजो अबे साहब हैं, ध्यान रखेंगे कौन? शिंजो अबे, ध्यान रखेंगे। अगला है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नए चेयरमैन कौन बने? अब देखिए कौन बने, अब ये चूंकि एग्जाम अभी तो होगा नहीं, आपका एक महीने दो महीने बाद ही होगा, तो अभी घोषणा की गई है, बैंक बोर्ड ब्यूरो ने इनके नाम की सिफारिश की है। और कौन फाइनल लेगा डिसीजन? प्रधानमंत्री के द्वारा नियुक्त कैबिनेट कमेटी, तो वह दिनेश कुमार खारा बनेंगे, ध्यान रखेंगे। इससे पहले जब जो अभी अक्टूबर में रिटायर होने वाले हैं वह रजनीश कुमार जी हैं, ध्यान रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट है, विश्व तंबाकू निरोधी दिवस कब मनाया जाता है? 31 मई को, वर्ल्ड नो टोबैको डे। 17 मई को क्या बताया था? अंतरराष्ट्रीय संचार दिवस। 21 मई को क्या बताया था? आतंकवादी निरोधी दिवस। और 24 मई को क्या है? राष्ट्रमंडल दिवस, कॉमनवेल्थ डे, याद हो जाएगा। अगला है, भारतीय मूल की पहली महिला नूर इनायत खान को मेमोरियल ब्लू प्लाक से सम्मानित, सम्मान किस देश का है? यह सम्मान मतलब किस देश का है? तो ब्रिटेन का है, ध्यान रखेंगे। अगला है, मेजर ध्यानचंद किस खेल से संबंधित थे? तो हॉकी से, याद रखेंगे। नेक्स्ट है, भारत के प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है यानी बायोस्फीयर रिजर्व नीलगिरी की स्थापना कब हुई थी? तो 1986 में। तो इस तरह से आज हमने राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जगत की खबरों को लिया, लगभग सभी प्रकार के खबरों को टच किया और प्रश्न भी अच्छे-अच्छे लिया, फैक्ट्स भी दिया, आज के दिन का इतिहास भी लिया। आशा करता हूं कि आप लोगों का आज का वीडियो अच्छा लगेगा दोस्तों, और खूब मेहनत करिए, खूब पढ़िए। और आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों, हमारा BYJUs प्लेटफॉर्म अच्छा लग रहा है, तो प्लीज अपने दोस्तों से भी बोलिए और प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। Thank you.